हेलो दोस्तों, Let's Crack it में आपका स्वागत है। और 24 जुलाई 2022 का The Hindu Newspaper, उसका Science and Tech का पेज आप लोगों के सामने है। सारे के सारे आर्टिकल इंपॉर्टेंट हैं, सभी को डिटेल में कवर करेंगे। ओके, इसके अलावा पिछली जो वीडियोस हैं उनकी playlist मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, वहाँ से एक्सेस कर सकते हो या यूट्यूब चैनल पर जाकर के एक्सेस कर लो। ओके, इसकी PDF आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी, उसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। ओके, तो चलो आगे चलते हैं और देखते हैं कौन-कौन से आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। सबसे पहला आर्टिकल यहाँ पर है और यहाँ लिखा हुआ है वार्म ब्लडेड। देखो, बहुत सारे मैमल्स होते हैं, बर्ड्स होते हैं जिनके अंदर वार्म ब्लड पाया जाता है, यानी कि warm bloodedness is a key animal trait. Okay, लेकिन हमें ये नहीं पता था कि हमारे जो एंसेस्टर्स हैं, यानी कि वार्म ब्लडेड एंसेस्टर्स हैं, उनमें ये ट्रेट आया कब, कब उनका खून जो है वो खोला, यानी कि गर्म हुआ। ओके, तो अब यहाँ साइंटिस्ट ने पता किया है कि लगभग 230 से 200 मिलियन ईयर पहले ये सब काम हुआ होगा। खैर, हमारे काम का ये बिल्कुल भी नहीं है। हमारे काम का ये है कि इन्होंने इस चीज़ को कैसे यहाँ पर देखा। ओके, इन्होंने इस चीज़ को कैसे पता लगाया कि इतना मिलियन ईयर एगो ये सब काम हुआ था। ओके, तो इसके लिए आप देखोगे कि एक चीज़ होती है that is called viscosity. Okay, called viscosity. Viscosity मतलब इसको हिंदी में कहते हैं शयानता और लोकल लैंग्वेज में कहते हैं इसको गाढ़ापन। जैसे शहद, शहद बहुत ज़्यादा गाढ़ा होता है, इसका मतलब शहद की विस्कोसिटी ज़्यादा होती है। अब आप सोच करके देखो कि अगर मैं घी को गर्मी में रख दूं तो वो पिघल जाएगा, लेकिन अगर मैं घी को फ्रिज में रख दूं तो वो जम जाएगा। यानी कि इसका मतलब क्या है कि कोल्ड एनवायरनमेंट में जो घी है वो आपका हाई विस्कस हो जाता है और वार्म एनवायरनमेंट में वो जो है वो लेस विस्कस हो जाता है। ऐसा ही ब्लड के साथ भी होता है, ब्लड भी वार्म एनवायरनमेंट में जो है वो लेस विस्कस हो जाता है और कोल्ड एनवायरनमेंट में जो है वो हाई विस्कस यहाँ पर हो जाता है। तो अब इन्होंने क्या किया, जो फॉसिल यहाँ पर मिले हमारे एंसेस्टर्स के, ओके, वार्म ब्लडेड एनिमल्स के एंसेस्टर्स के, उन्होंने उनकी ईयर कनाल को वहाँ से उठाया। ठीक है, ईयर कनाल तो रह गई होगी ना फॉसिल में, तो ईयर कनाल को उठाया। उन्होंने देखा कि अगर छोटी ईयर कनाल है तो इसका मतलब है कि वार्म ब्लड एनिमल होगा, और अगर बड़ी ईयर कनाल है तो इसका मतलब है कि कोल्ड ब्लडेड एनिमल यहाँ पर होगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ईयर कनाल देख करके कैसे पता लग गया। देखो, यहाँ से फ्लूइड बहता है। ओके, ईयर कनाल से जो है वो आपका फ्लूइड बहेगा, यानी कि ब्लड, ओके, वो फ्लो होगा। अब आप सोचो कि अगर ब्लड जो है वो बहुत ज़्यादा गाढ़ा हुआ तो वो छोटे आ, कह सकते हैं कि छोटी कनाल से नहीं बह सकता। ओके, उसके लिए उसको बड़ी कनाल की ज़रूरत पड़ेगी। और गाढ़े का मतलब क्या है कि कोल्ड एनवायरनमेंट में रहा होगा तब ब्लड उसका जो है वो गाढ़ा हुआ होगा, यानी कि उसकी विस्कोसिटी हाई हुई होगी, जिसकी वजह से उसको बहने के लिए आ, कह सकते हैं कि ज़्यादा स्पेस की ज़रूरत पड़ेगी, और ज़्यादा स्पेस का मतलब है बड़ी ईयर कनाल। ओके, तो इस तरीके से ईयर कनाल का संबंध जो है वो कोल्ड ब्लडेड एनिमल से निकल करके आया, वार्म ब्लड एनिमल से निकल करके आया। सिमिलरली अगर विस्कोसिटी कम है, यानी कि ब्लड जो है वो बिल्कुल एकदम आ, कह सकते हैं कि पतला है, ओके, ब्लड की सयानता बहुत ही कम है, विस्कोसिटी बहुत ही कम है, इसका मतलब है कि वो छोटी स्पेस से भी आसानी से बह सकेगा। और धीरे धीरे एवोल्यूशन के कारण इनकी जो ईयर कनाल है वो छोटी हो गई, और ये सब काम जो है वो 230 से 200 मिलियन ईयर एगो हुआ था।
इतना ध्यान रखना है, समझ में आ चुका होगा, इससे ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है। अब जो मैंने लिखा है मैं बस उसको यहाँ पर समझा देता हूँ। नई स्टडी उन्होंने ये पॉइंट आउट किया कि जो फॉसिल एनिमल्स हैं उनका बॉडी टेम्परेचर इस बात से यहाँ पर डिसाइड हुआ कि उनकी जो इनर ईयर है उसकी कनाल का साइज़ कितना है। कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स का जो ईयर फ्लूइड है वो कूलर होता है, जिसकी वजह से वो थिकर हो जाता है और इसीलिए उनको वाइडर स्पेस की ज़रूरत पड़ती है उससे गुजरने के लिए। जबकि वर्ल्ड जो वार्म ब्लड एनिमल्स होते हैं उनका जो ईयर फ्लूइड होता है वो रनियर होता है और सेमी सर्कुलर कनाल जो है वो उतनी बड़ी होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर देख करके पता लगा लिया गया। खैर ये चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। बाकी अगर आप देखो ना, अगर आप इमेज को यहाँ पर देखने की कोशिश करो तो इमेज में साफ-साफ यहाँ पर दिखाया गया है कि जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल हैं लाइक लिजार्ड, ये रही, ओके, तो ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल है, इनकी ईयर कनाल बड़ी है और ये जो वार्म ब्लडेड एनिमल्स हैं यानी कि मैमल्स हैं, इनकी ईयर कनाल जो है वो छोटी है। तो इस तरीके से ये चीज़ें पता निकल करके आती हैं। उसके बाद आगे चलते हैं, अगला आर्टिकल लिखा हुआ है नेचुरल प्रोटेक्शन के ऊपर और नेचुरल इम्यूनिटी के बारे में बताया गया है। ये हम कई बार पढ़ चुके हैं, पिछले दो सालों से लगभग इस चीज़ को पढ़ ही रहे हैं, ओके। इसमें कहने का मतलब ये है कि आपके अंदर जो इम्यूनिटी है वो बेसिकली दो तरीके से आती है। इम्यूनिटी दो तरीके से आती है, एक तो होती है नेचुरल इम्यूनिटी और दूसरी जो है वो होती है वैक्सीन एक्वायर्ड इम्यूनिटी, ओके। तो एक इम्यूनिटी जो कि वैक्सीन को लगा करके आपके शरीर में एंटीबायो एंटीबॉडीज़ जो है वो जनरेट की गई, और दूसरी होती है कि आपने वैक्सीन नहीं ली, नेचुरली आपके शरीर में एंटीबॉडीज़ जनरेट हो गई किसी भी वायरस के अगेंस्ट, स्पेशली फिलहाल कोविड नाइन्टीन चल रहा है तो कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट, ओके। तो यहाँ पर यह बताया गया कि वैक्सीन एक्वायर्ड इम्यूनिटी उतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है जितनी ज़्यादा नेचुरल इम्यूनिटी यहाँ पर हो जाती है। तो immunity triggered protection protect against severe disease और साथ ही साथ uh, इसमें जो है वो किसी तरीके की हानि भी यहाँ पर नहीं होती, ओके। तो ये आपको ध्यान रखना है कि नेचुरल इम्यूनिटी और वैक्सीन एक्वायर्ड इम्यूनिटी दो तरीके की इम्यूनिटी होती है, जिसमें नेचुरल इम्यूनिटी अगर हो जाए तो एंटीबॉडी शरीर में ऑटोमेटिकली जनरेट होती हैं, ना कि किसी वैक्सीन की ज़रूरत पड़ती, और जब ऑटोमेटिकली जनरेट होती हैं तो वो आपकी उस वायरस से रक्षा करती हैं अगली बार भी, ओके। तो ये चीज़ें ध्यान में रखना। उसके बाद अगली स्टडी यहाँ पर हुई बेसिकली वुड पैकर के ऊपर, और यहाँ पर आपने देखा होगा ये है आपका वुड पैकर, ओके। ये पूरे ट्री में छेद कर देता है, ओके, अपनी चोंच से जो है उसको कई बार बहुत तेज़ी से यहाँ पर मारता है और वो छेद यहाँ पर ट्री के अंदर कर देता है। लगभग एक सेकंड में बीस बार जो है वो इस तरीके से छेद करता है। अगर एक इंसान ऐसा करने लगा उसका दिमाग फट जाएगा, एकदम से दिमाग जो है वो सुन्न हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, ओके। इतना भारी शोक जो है वो दिमाग को लगेगा अगर इतनी तेज़ी से सिर जो है वो किसी पेड़ में मार दिया तो। तो स्टडी इसी चीज़ के ऊपर हो रही थी कि इसके दिमाग में ऐसा क्यों नहीं होता, ये इतनी तेज़ी से चोंच यहाँ पर मारता है तो इसके दिमाग में शोक जो है वो क्यों नहीं लगता और इसकी डेथ क्यों नहीं हो जाती। साइंटिस्ट इसके ऊपर स्टडी कर रहे थे। पहले ये पता चला कि जो वुड पैकर है उसकी जो स्कल होती है वो उस शोक को एब्जॉर्व कर लेती है जब वो अपनी चोंच को पेड़ पे मारता है तब। तो पेड़ पर चोक चोंच को मारेगा, फिर उधर से आपकी शॉक्स जो हैं वो जनरेट होंगे। तो पहले स्टडी ये बताती थी कि ये जो शॉक्स हैं ये एब्जॉर्ब कर लिए जाते हैं ब्रेन तक पहुंचने से पहले, लेकिन अब दूसरी स्टडी हुई है और इन्होंने कुछ और यहाँ पर बताया है। इन्होंने कहा है कि they don't use shock absorption, तो ये शॉक एब्जॉर्ब नहीं करते हैं। इनकी बीक की संरचना ऐसी होती है जैसे एयर बैग्स यहाँ पर वर्क करते हैं गाड़ी के अंदर, सेम तरीके से इनकी बीक जो है वो यहाँ पर वर्क करती है। कैसे वर्क करती है कैसे नहीं जानना जरूरी नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि दुनिया में चल क्या रहा है। हम इन चीज़ों के ऊपर भी स्टडी कर रहे हैं। इसके बाद आगे लिखा हुआ है बर्ड पजल, और यहाँ पर बायोलॉजिस्ट के बीच में लड़ाई हो गई। एक बायोलॉजिस्ट का ग्रुप ये कह रहा है कि जो बर्ड्स हैं उनके क्लोजेस्ट रिलेटिव जो हैं वो क्रेन्स और शोर बर्ड्स होती हैं, जबकि दूसरा ग्रुप ये कह रहा है कि जो बर्ड्स के क्लोजेस्ट रिलेटिव हैं वो हमिंग बर्ड्स यहाँ पर होती हैं, लाइक होबरिंग बर्ड्स यहाँ पर होती हैं। तो इन दोनों के बीच में जो है वो लड़ाई हो गई कि क्या हमें बर्ड्स का जो ट्री है उसको चेंज करना पड़ेगा। बर्ड्स का ट्री का मतलब क्या है कि उनका जो स्टैंडर्ड ट्री ऑफ लाइफ है मॉडर्न बर्ड्स का, क्या उसको चेंज करने की जरूरत है, rethink the shape of the standard tree of life, मतलब उनके लीनिएज कौन से हैं, उनके एंसेस्टर्स कौन से, उन सबको ट्री बेसिकली बनता है ना ये एंसेस्टर ट्री इस टाइप का, तो उसको यहाँ पर क्या चेंज करने की ज़रूरत है, तो ये सब काम भी चल रहे हैं। उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मेंस का क्वेश्चन निकल करके आएगा सीधे कि वेस्ट वाटर सर्विलियंस कितना इफेक्टिव है, और इसके ऊपर खासा स्टडी यहाँ पर हुई। काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टडी है, प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन आ सकता है, मेंस में भी क्वेश्चन आ सकता है। मेंस में तो हंड्रेड परसेंट लग रहे हैं चांसेस, ओके, बट देखते हैं क्या चीज़ें निकल करके आती हैं। तो इस स्टडी के अंदर वेस्ट वाटर सर्विलियंस के बारे में मैंने पिछली बार भी बताया था, अभी जो सत्रह तारीख को शायद द हिंदू का न्यूज़पेपर आया था ना उसके अंदर भी था, और मैंने आपको बताया था कि साइंस एंड टेक वीडियो के अंदर ही। फिर से देखते हैं, खूबसूरत आर्टिकल है, ज़्यादा डिटेल में कवर किया गया है, मेंस का पूरा क्वेश्चन आप यहाँ से कवर कर सकते हैं। तो वन बाई वन पैसेज को देखना यहाँ पर शुरू करते हैं। अ, जो चीज़ें बताई जा रही हैं सिर्फ उतनी इंपॉर्टेंट है, बाकी को स्किप करेंगे क्योंकि अलग-अलग जगह पर किसने स्टडी की, कैसे स्टडी की, कितने सैंपल उठाए, ये सब हमारे काम की चीज़ें नहीं हो जाती। ओके, सैंपल कैसे उठाई, कैसे उठाई, ये सब हमारे काम का नहीं है। हमारे काम का ये है कि क्यों ज़रूरत पड़ी और निष्कर्ष जो है वो क्या क्या निकला। तो इस चीज़ को हम देखेंगे, इस इमेज के जरिए इस चीज़ को क्लियर कर लेंगे आराम से। देखो, किसी भी इलाके के अंदर वेस्ट वाटर तो जनरेट होता ही है, साथ ही साथ सीवेज भी यहाँ पर जनरेट होता है। तो ये जो सब सीवेज और ये सब वेस्ट वाटर है, ये किसी एक पर्सन के बारे में जानकारी नहीं देता, ये हमें पूरी कम्युनिटी के बारे में जानकारी हमें देता है। आप देखो सेप्टिक टैंक है तो उसमें किसी एक घर का जो है वो फीकल मैटर नहीं होगा, उसमें पूरी कम्युनिटी का फीकल मैटर यहाँ पर होगा, स्पेशली विलेज है या फिर एक लोकल कम्युनिटी है उसका। ओके, तो अगर हम वेस्ट वाटर या सीवेज के वॉल्यूम को उठाते हैं तो हम सिर्फ एक जने के बारे में नहीं जानेंगे, पूरी कम्युनिटी के बारे में जानेंगे। और यहाँ से आइडिया वेस्ट वाटर सर्विलियंस का ये है कि जो मोस्ट ऑफ द पैथोजेंस होते हैं, बैक्टीरिया हो सकते हैं, वायरसेस होते हैं या फिर और प्रोटोजोआ होते हैं, वो हमारे एनवायरनमेंट में रहते हैं फॉर द डेज। ये कंसेप्ट है वेस्ट वाटर सर्विलियंस के पीछे।
ठीक है, तो जब घरों से, अ, फीकल मैटर निकलता है या सीवेज या वेस्ट वाटर निकलता है तो उसके अंदर पैथोजेंस रहते हैं। अगर किसी घर से कोई बैक्टीरिया, वायरस, पैथोजेंस किसी वेस्ट वाटर कनाल के थ्रू निकल करके आ रहा है, इसका मतलब यह है कि उस घर में वायरस मौजूद है। तो अगर हम उस घर के सीवेज को यहाँ पर देख लें तो हमें पता चल जाएगा कि उस घर में वायरस मौजूद था। तो ऐसा ही हम बहुत सारे घरों का सारा पानी जो है जहाँ इकट्ठा होता है, ओके, लाइक वेस्ट वाटर और सीवेज, सेप्टिक टैंक्स वगैरह, E T C, E T C, okay, तो उन सबसे अगर हम सैंपल को उठा लें और उसको देखें, उसको मॉनिटर करें, तब आपको पता लगेगा कि वहाँ पर अगर वायरस की प्रेजेंट दिखी तो उस कम्युनिटी में वायरस की प्रेजेंस है। तो waste water based health surveillance और environmental surveillance is an excellent tool जिससे हम ट्रैक कर सकते हैं presence of different pathogens in an environment. उस कम्युनिटी के अंदर कितने तरीके के पैथोजेंस हैं, उनका वायरल लोड क्या है, वो सब चीज़ें पता लगाई जा सकती हैं अगर हम वेस्ट वाटर का सर्विलियंस यहाँ पर कर सकें। ज़रूरत किस चीज़ की है, ये जो टेस्टिंग है ये रेगुलर तरीके पर होनी चाहिए और कंसिस्टेंट होनी चाहिए, और ये जो है वो क्वाइट इकोनॉमिकल मेथड है, इसमें खर्चा भी यहाँ पर कम होता है और साथ ही साथ रियल टाइम डाटा आपको यहाँ पर मिल जाता है। स्पेशली जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं जो बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकती इन चीज़ों पर, उनके लिए ये एक रामबाण जो है वो इलाज यहाँ पर निकल करके आता है अपने हेल्थ केयर सिस्टम को सही करने का, specially like country India, Bangladesh, Pakistan, okay, ऐसी सभी कंट्रीज़ के लिए ये रामबाण साबित होगा। अभी थोड़ा सा जो है वो आर्टिकल को यहाँ पर और समझने की कोशिश करते हैं। तो सीवेज की जो सैम्पलिंग है अगर हम उसको यहाँ पर कर लेते हैं तो उससे हमें क्लियर पिक्चर मिल जाती है कि उस पर्टिकुलर कम्युनिटी के अंदर, देखो याद रखना इंडिविजुअलिस्टिक बेसिस पर नहीं है, ये पूरी कम्युनिटी के लेवल पर है। इंडिया के साथ बेसिकली प्रॉब्लम क्या है, जहाँ पॉपुलेशन ज़्यादा है वहाँ पर हम हर किसी को अलग अलग मॉनिटर नहीं कर सकते, यानी इंडिविजुअलिस्टिक बेसिस जो है वो वहाँ पर फेल होता हुआ नज़र आता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि सिम्टम्स ही नहीं दिखाते, बहुत सारे ऐसे हैं जिनको वैक्सीन पे यकीन ही नहीं हो रहा, तो उनका ट्रीटमेंट कैसे करा जाए, तो उन सब के लिए जो है वो ये मेथड काफ़ी अच्छा हो सकता है, कम्युनिटी के लिए एक जैसा यहाँ पर मिल जाएगा। तो इन्फेक्टेड जो पीपल हैं उनकी टेस्टिंग इस तरीके से की जा सकती है, उनको पता भी नहीं चलेगा कि उनकी टेस्टिंग हो गई और यहाँ पर हम जो है वो पूरी कम्युनिटी का वायरल लोड पता कर लेंगे। तो अब देखो ये चीज़ें कैसे वर्क करती हैं। कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया तो सिर्फ और सिर्फ एक काम किया गया कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा जो वैक्सीनेशन यहाँ पर किया जाए, जितने भी सिम्टम्स लोग दिखा रहे हैं उन सबको वैक्सीनेट करो ताकि ये वायरस यहाँ से ख़त्म हो जाए। लेकिन बहुत सारे जो इन्फेक्शंस हैं वो ऐसे लोगों में भी थे जिनमें सिम्टम्स जो हैं वो दिखाई नहीं दे रहे थे, that is called asymptomatic, या फिर अगर जो है वो टेस्टिंग नहीं हो पा रही थी उन पर्टिकुलर इलाके में, बहुत दूर के इलाके हो सकते हैं या फिर, अ, ऐसे इलाके हो सकते हैं जहाँ सिम्टम्स नहीं थे, ओके, तो ऐसी सभी सिचुएशंस नज़र आने लगे थे। तो अब जितने भी इन्फेक्टेड लोग हैं, चाहे उनमें सिम्टम्स हों या ना हों, वो वायरस को तो अपने शरीर से एक्सक्रीट करेंगे ही करेंगे, या, यानी कि उनके एनवायरनमेंट में वायरस दिखेगा चाहे सिम्टम्स हो या ना हो। उनके फीकल मैटर में ये होगा, उनके, अ, बेसिकली वेस्ट वाटर में ये सब चीज़ें देखने के लिए मिलेंगी।
तो ये जो है वो उस वायरस को शेड करेंगे, उनके एनवायरनमेंट में मिलेगा और जैसे ही उनके घर से निकलने वाले इस वेस्ट वाटर को, सीवेज को हम यहाँ पर मॉनिटर करते हैं तो पता चल जाता है कि इस घर के अंदर, स्पेशली पूरे विलेज के अंदर, स्पेशली पूरी कम्युनिटी के अंदर में आपको वायरल लोड का पता लग जाएगा। तो ऐसा जो काम है वो हम 4 से 7 दिन पहले ही पता कर सकते हैं एक्चुअल टेस्टिंग के। ओके, तो इंसान को सिम्टम्स दिखाई दें उससे पहले ही हम ये काम कर सकते हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। तो वायरल लोड एस्टिमेट किया जा सकता है और ये भी पता लगाया जा सकता है कि कि, जो केसेस की संख्या है मतलब कितनी ज़्यादा हो सकती है, कितनी कम हो सकती है। एडवांस में ही 8 से 14 दिन पहले ही इन चीज़ों का पता लग सकता है और सब कुछ रियल टाइम बेसिस पर होगा और कम्युनिटी लेवल पर होगा, हज़ार बार बता चुका हूँ। ओके, तो इस चीज़ को यहाँ पर ध्यान रखिएगा। स्टडी ये भी डिटेक्ट कर सकती है कि वायरल लोड की कॉपी सीवेज में कितनी है और कितने केसेस वहाँ पर निकल करके आएंगे। ऐसे एरियाज जहाँ पर केसेस नहीं हैं, स्टडी ने वहाँ से सैंपल उठाए और पता चला कि वहाँ पर केसेस मौजूद थे, हेल्थ केयर अथॉरिटीज़ की नज़र में नहीं आए, लेकिन सीवेज वाटर ट्रीटमेंट यानी कि ये जो सॉरी ट्रीटमेंट कह रहा हूँ, सर्विलियंस सिस्टम जो है उसके जरिए पता लग गया। ओके, तो वेस्ट वाटर सर्विलियंस के कारण ये चीज़ें जो हैं वो हमें पता लग गई। अर्ली वार्निंग सिस्टम के रूप में मदद करेगा। मेंस का क्वेश्चन है, जरूर से निकल करके आएगा। तो ऐसे इलाके जहाँ पर केसेस नहीं थे वहाँ पर भी वायरल लोड मिला, इसका मतलब क्या है कि waste water surveillance is necessary आज के समय में। तो स्टडी ने इस रियल टाइम जीनोमिक सर्विलियंस को यहाँ पर बढ़ावा दिया और वायरल लोड को मॉनिटर यहाँ पर किया और ये सब चीज़ें निकल करके आई। ओमिक्रॉन के जो वेरिएंट यहाँ पर मार्च 2022 में डिटेक्ट होने शुरू हुए, उनकी मॉनिटरिंग जो है वो जनवरी 2022 में ही कर ली गई थी वेस्ट वाटर सर्विलियंस के थ्रू, यानी कि काम हमने 2 महीने पहले कर लिया था, हालांकि इंटरवेंशन लेने में देर हो गई। ओके, तो ये कुछ चीज़ें यहाँ पर निकल करके आती हैं। इसके बाद थोड़ी सी चीज़ें और यहाँ पर हैं, like early emergence of variant in the waste water. Waste water में आपके पहले से ही मिल जाएगा, सिम्टम्स हो ना हो, आपके वेस्ट वाटर में, फीकल मैटर में ये सब चीज़ें मौजूद होंगी, तो उससे हम जो है वो अर्ली इमरजेंस को डिटेक्ट यहाँ पर कर सकते हैं। तो इससे जो है वो इंडिविजुअल्स हैं कम्युनिटीज़ के अंदर में, उनमें पहले पता लग जाएगा कि वायरस, अ, कितनी तेज़ी से या फिर किस तरीके से फैल रहा है या वायरल लोड क्या यहाँ पर है, तो हम जो है वो इस चीज़ को यहाँ पर, अ, फुलफिल कर सकते हैं। लेकिन अगर लेट डिटेक्शन हुआ, लाइक बायस टेस्टिंग हुई या फिर सिक्वेंसिंग या फिर large population of individuals asymptomatic निकले जिनकी टेस्टिंग नहीं की जा सकती थी, ओके, तो उन सब में काफ़ी नुकसान यहाँ पर हो जाएगा। तो उस सबसे निपटने के लिए ये जो तकनीक है वो हमारी यहाँ पर मदद करेगी। This further suggest that clinical samples are were sequenced from a selected hospital which are not representative of the Bengaluru population. तो यहाँ पर आगे ये भी बताया गया कि हमने ऐसे सभी इलाकों से भी, अ, अ, सैंपल्स उठाए जहाँ पर केसेस नहीं थे, लेकिन वहाँ पर भी केसेस निकले जब वेस्ट वाटर सर्वेलियंस किया गया। कोई नई तकनीक नहीं है, लेकिन ये मददगार साबित हो सकती है। Waste water surveillance played a crucial role in eradication of polio virus in India in 2012। 2012 में पोलियो वायरस के एलिमिनेशन में वेस्ट वाटर सर्विलियंस ने इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई थी और ऐसा ही हम सार्स कोव टू वायरस को ख़त्म करने में कर सकते हैं। इनमें पावर होती है कि हम जो इमर्जिंग डिजीज़ है उनको पहले से ही प्रेडिक्ट कर सकें।
ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये सब जो अप्रोच है ये हमारी एक तरीके से एनवायरमेंटल सर्विलियंस कर सकती है, मॉनिटरिंग है, अर्ली वार्निंग सिस्टम है, मल्टी पैथोजेंस डिटेक्ट किए जा सकते हैं, लाइक डेंगू है, एवियन इन्फ्लुएंजा है, आपका इन्फ्लु इन्फ्लुएंजा है, हेपेटाइटिस है, कोलेरा है, इन सबको यहाँ पर डिटेक्ट किया जा सकता है। एविडेंस बेस्ड अप्रोच है, सैंपल में वायरस दिखेगा, इसका मतलब एविडेंस भी निकल करके आएंगे और इससे ह्यूमन और एनिमल हेल्थ के जो रिस्क हैं उनको कम किया जा सकता है, उनको प्रेडिक्ट किया जा सकता है और वन हेल्थ अप्रोच के जरिए इनको रिकॉग्नाइज किया जा सकता है, जिससे कि हेल्थ जो है वो बढ़िया की जा सके और एनवायरनमेंट का कनेक्शन भी अच्छा बनाया जा सके। तो ये सब चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ये आपके लिए जाननी ज़रूरी थी। पूरा आर्टिकल इंपॉर्टेंट था, जितने पॉइंट काम के थे सब पढ़ा दिए गए हैं। आगे चलते हैं, लिखा हुआ है rise and fall of cholera causing bacteria lineage. Okay, काफ़ी खूबसूरत आर्टिकल है, मैंने भी पहली बार ये सब चीज़ें यहाँ पर जानी। ओके, मतलब मुझे इस आर्टिकल के बारे में ज़्यादा अंदाज़ा नहीं था कि क्या-क्या लिखा हुआ है, बट जब पढ़ा तो काफ़ी अच्छी जो नॉलेज है वो यहाँ से हमें मिली। तो इसमें देखें क्या लिखा हुआ है। देखो कोलेरा स्पेशली इसको हिंदी में जो है वो हैजा कहते हैं, आपको भी पता है। ओके, हैजा जो है वो एक लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शियस डिजीज़ है, पब्लिक हार्ट हेल्थ हजार्ड का बड़ा प्रॉब्लम भी है और इसमें जो बैक्टीरिया है वो बेसिकली है आपका विब्रियो कोलेरी। ओके, ये जो बैक्टीरिया है इसके कारण ये चीज़ें फैलती हैं। इसके बहुत सारे सब ग्रुप यहाँ पर मौजूद हैं कोलेरा और इसके जो बैक्टीरिया में basically cold vibrio cholera. Okay, इसके कई सारे थाउजेंड्स ऑफ सीरो ग्रुप्स यहाँ पर मौजूद हैं, uh, लगभग 200 से ज़्यादा सीरो ग्रुप यहाँ पर मौजूद हैं इस बैक्टीरिया के, लेकिन सिर्फ दो ही ऐसे हैं कोल्ड ओ वन, ओके थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, एंड ओ वन थर्टी नाइन। ये दो सब ग्रुप ऐसे हैं जो कि हमें भारी मात्रा में इन्फेक्शंस को यहाँ पर कोज किया, जिनकी वजह से एपिडेमिक्स और पेंडेमिक्स यहाँ पर आए। तो इतिहास में जितने भी एपिडेमिक पेंडेमिक आए हैं वो सब इन दोनों सब ग्रुप्स के कारण ही यहाँ पर आए हैं। इनमें से जो पहला वाला है ये तो बड़ा ही खतरनाक यहाँ पर साबित हुआ। खतरनाक इसलिए साबित हुआ क्योंकि जितनी भी पेंडेमिक वेव्स आई हैं उनमें से सात से ज़्यादा वेव्स जो हैं वो इस पहले वाले सब ग्रुप के कारण यहाँ पर आई हैं। तो सबसे पहले जो है वो zero O sorry O one नाम का जो यहाँ पर सब ग्रुप है वो रेस्पॉन्सिबल है सेवन पेंडेमिक वेव्स के लिए। ओके, इसने काफ़ी भारी नुकसान किया। धीरे धीरे ये जो है वो यहाँ पर एंड हो गया और इसके बाद सब ग्रुप आया ओ वन थर्टी नाइन। हमें लगा कि ओ वन थर्टी नाइन यहाँ पर आया है, अब आएगी एट्थ वेव और सबसे बड़ी वेव यहाँ पर आएगी, लेकिन हुआ ये कि पूरी तरीके से हैजा यहाँ पर, मतलब ये जो सब ग्रुप है ये ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पर दिखा नहीं। ये जो है आपका सब ग्रुप ये आ, पहले ही ख़त्म यहाँ पर हो गया, मतलब इसने कोई ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ पर डाला नहीं। तो बेसिकली इसी चीज़ को पता लगाने के लिए स्टडी यहाँ पर हुई है। यूके और इंडिया के रिसर्चर्स ने साथ में मिलकर के स्टडी की। इन्होंने इस बात को जानने की कोशिश की ये जो ओ वन थर्टी नाइन है ये कैसे तो आया और कैसे यहाँ पर चला गया, मतलब it trace down the reason of its dying down. Okay, ये जो one zero O sorry O one thirty nine है ये कैसे आया और कैसे चला गया, मतलब इसने इस चीज़ को कैसे ओवरटेक किया ओ वन को और फिर ये इतना इफेक्टिव क्यों नहीं रहा, इस चीज़ के ऊपर स्टडी यहाँ पर हुई।
तो पहले तो आपको ये सब थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए कि ऐसी सब चीज़ें यहाँ पर जो हैं वो चल रही हैं। इसके बाद देखते हैं कि और क्या चीज़ें हमारे यहाँ पर काम की हो जाती हैं। अभी इतना तो समझ में आया कि ये जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव यहाँ पर नहीं रहा। स्पेशली चेन्नई में सबसे पहले इमर्ज हुआ था 1992 में और फिर मद्रास में यहाँ पर निकल करके आना शुरू हुआ। लेकिन it was anticipated that it would cause the eighth round of pandemic, लेकिन ये जो है वो मिस्टीरियसली सबसाइड हो गया, इसने मतलब ओरिजिनेट होते ही ख़त्म हो गया और ज़्यादा इम्पैक्ट यहाँ पर नहीं डाला। तो इसी चीज़ के ऊपर स्टडी हो रही है कि आखिर इम्पैक्ट क्यों नहीं डाला। तो इम्पैक्ट नहीं डालने के पीछे कारण जो हैं वो इन्होंने यहाँ पर निकाले। अलग-अलग जगह से डाटा को कलेक्ट किया गया, वो सब हमारे काम का नहीं है। डाटा को कलेक्ट करने के बाद दो चीज़ें ये लोग सामने निकाल करके लाए। दो चीज़ें सामने निकाल करके लाए और इन्होंने कहा कि टू मेन मॉडिफिकेशंस देखने के लिए मिले हैं this O one thirty nine के अंदर compare to the O one, जिसकी वजह से ओ वन थर्टी नाइन ज़्यादा काम नहीं कर पाया। पहला चीज़ तो होती है देखो एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस। अब बैक्टीरिया यहाँ पर ये लगा, ठीक है, कोलेरा किसी को हो गया तो हम उसको बायोटिक्स देंगे, एंटीबायोटिक्स देंगे। अब अगर वो जो ओ वन था उस, उस पर बिल्कुल असर नहीं पड़ रहा था, उस पर जो आपकी, अ, अ, एंटीबायोटिक्स थी उनका असर नहीं पड़ रहा था, तो इसको कहते हैं कि उस ओ वन के अंदर में हाई ए एम आर यहाँ पर था, यानी कि हाई ए बी आर यहाँ पर था, हाई एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस यहाँ पर था, उस पर कोई असर नहीं पड़ रहा था, जिसकी वजह से जो केसेस थे वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर बढ़ गए। लेकिन कहा यह जा रहा है कि जो ओ वन थर्टी नाइन है उसमें ए एम आर कम हो गया, उसमें ए आर, ए एम आर कम हो गया, मतलब ए एम आर कम होने का मतलब ये है कि जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है या एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस है वो कम हो गया और एंटीबायोटिक्स असर करने लगी इस वाले सब ग्रुप के ऊपर। जब एंटीबायोटिक्स असर करने लगी तो केसेस की संख्या कम हो गई और तुरंत जो है वो रिडक्शन हो गया। बात समझ में आई? तो जस्ट इतना याद रखना है कि with the reduction of A M R capacity of O one thirty nine it potentially lost its competitive advantage against the O one. इससे, इससे ज़्यादा आपको इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इतना समझ में आया हो तो बहुत बढ़िया है, अदरवाइज इग्नोर कर दो। इसके अलावा और भी बताया गया कि इसके जो जीन्स थे वो होमोजीनियस से हेट्रोजीनियस हो गए, ये सब जानने की जरूरत नहीं है। और भी लिखा हुआ है कि this again highlight that the O one thirty nine bacterial population found it difficult to compete, compete नहीं कर पाई, इसकी वजह से ये चीज़ें यहाँ पर खत्म हो गई। दो मेन रीजन बताए, होमोजीनियस से हेट्रोजीनियस और ए एम आर कैपेसिटी में रिडक्शन। आपको जस्ट ए एम आर कैपेसिटी में रिडक्शन याद रख लो, वो सफिशियंट यहाँ पर होगा। ओके, तो स्टडी बहुत चैलेंजिंग थी, लेकिन इस चीज़ को यहाँ पर जो है वो फुलफिल किया गया। और अब जो एंड नोट यहाँ पर लिखा उसके अंदर लिखा कि ए एम आर सर्विलियंस काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। ए एम आर होता है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस और एक टर्म होती है एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस, ज़्यादा अंतर नहीं है, सेम अंतर है कि जो आपकी मैजिक बुलेट्स होती हैं that is called antibiotics, वो बैक्टीरिया वायरस पर असर करना बंद कर देती हैं और बड़ी हेल्थ प्रॉब्लम खड़ी हो जाती हैं। ओके, तो ये चीज़ें हटनी चाहिए, इनका सर्विलियंस होना बहुत ज़रूरी है। हमें देखना पड़ेगा कि किस वायरस के अंदर A M R A B R ज़्यादा होता चला जा रहा है और किसके अंदर कम होता चला जा रहा है, ताकि एंटीबायोटिक्स बाद में पता चल जाए कि असर करेगी या नहीं करेगी।
तो the study points to A M R as the factor that can decide the success of certain population of a bacteria. तो हमें इस चीज़ पर सर्विलियंस यहाँ पर रखना पड़ेगा। Continuous surveillance is therefore necessary ताकि हम मॉनिटर कर सकें इफ़ सीरो टाइप या सीरो ग्रुप जो भी यहाँ पर निकल करके आ रहा है उसमें एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस है या नहीं है और कितना बड़ा आउटब्रेक वो यहाँ पर कर सकता है। तो अगर हमें कर्ब और इंश्योर करना है बेटर हेल्थ आउटकम और इन सब चीज़ों से हमें यहाँ पर बचना है तो हमें वैक्सीन्स और ट्रीटमेंट की इंपॉर्टेंस को समझते हुए साथ ही साथ जो इवॉल्विंग वेरिएंट हो रहे हैं उनकी इफिशियंसी उन सबको देखते हुए इस पर सर्विलियंस को बढ़ाने की ज़रूरत यहाँ पर है। ये आर्टिकल इस तरीके से पूरा होता है। अगले आर्टिकल की तरफ चलते हैं। लिखा हुआ है looking to nature for the new therapies. तो प्रकृति है, प्रकृति से ही सारी चीज़ें निकल करके आई हैं। आजकल ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो सिंथेटिक मिलने लगी हैं नेचुरल की जगह। ओके, तो आर्टिकल में यही बताया गया है कि अगर हम नेचुरल, अ, जो, अ, थेरेपीज़ को इस्तेमाल करें तो फ़ायदे ज़्यादा होंगे। फ़ायदे तो नहीं गिनाए गए हैं, लेकिन कुछ ऐसी नेचुरल, अ, जो थेरेपीज़ दी गई हैं जिनकी मदद से हम जो है वो सेहत को अच्छा कर सकते हैं compare to the synthesis therapies. Okay, तो यहाँ पर बेसिकली अगर आप देखो तो पूरी दुनिया है, वर्ल्ड, अ, जो है वो प्रकृति है बेसिकली हमारे चारों तरफ यहाँ पर है, उसमें काफ़ी सारी थेरेपीज़ जो हैं वो मौजूद हैं जिनको ट्रेडिशनली भी यूज़ किया जाता था, ट्रेडिशनल सिस्टम ऑफ मेडिसिन में यूज़ किया जाता था। बहुत सारे नेचुरल सोर्सेज से हम जो हैं वो दवाइयाँ वगैरह यहाँ पर बनाते थे। ओके, वो सब मैन्युफैक्चर करते थे। नेचर, नेचर जो है वो प्रोड्यूस करती है बहुत सारे केमिकल्स को जिनमें कई सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, स्पेशली प्लांट्स में हो सकती हैं या माइक्रो ऑर्गेनिज्म में हो सकती हैं, सोइल वाटर के अंदर कुछ प्रॉपर्टीज़ हो सकती हैं जिनसे हम जो है वो अपने रोगों को दूर कर सकते हैं और हेल्थ प्रॉब्लम्स को सही कर सकते हैं। जैसे एंटी कैंसर ड्रग 1946 में यहाँ पर के निकल करके आनी शुरू हुई और इसमें जो है वो हमने पूरी तरीके से नेचर के सब्सटेंसेस का यूज़ यहाँ पर करना शुरू किया। ऐसे ही 1981 से लेकर के 2019 के बीच लगभग एक सौ बासठ के करीब नई एंटी बैक्टीरियल थेरापेटिक्स मार्केट में आई जो कि, अ, जो कि प्योर नेचुरल प्रोडक्ट के रूप में यहाँ पर थी या फिर थोड़ी सी मॉडिफिकेशन के साथ यहाँ पर थी। ओके, एक एग्जाम्पल ले सकते हो जैसे एजिथ्रोमाइसिन का। एजिथ्रोमाइसिन को यहाँ पर निकाला गया और सबसे पहले क्रोएशिया में इसको सिंथेसाइज यहाँ पर किया गया था नेचर से, और नेचर से सिंथेसाइज करने के बाद आज भारी मात्रा में एंटीबायोटिक्स के रूप में इस्तेमाल यहाँ पर होता है। ओके, और इसके इफेक्ट भी यहाँ पर कम होते हैं। Okay, side, fewer side effect निकल करके आते हैं compare to other antibiotics like erythromycin. Okay, तो ये थोड़ी सी चीज़ें जो है वो यहाँ पर ध्यान में रखनी है। लेकिन आजकल जो है वो सब चीज़ें सिंथेटिक इस्तेमाल यहाँ पर हो रही हैं। बहुत सारे जो नेचुरल प्रोडक्ट हैं उनमें काफ़ी सारा पोटेंशियल होता है कि वो हेल्थ हजार्ड्स को ठीक कर सकती हैं, हेल्थ प्रॉब्लम्स को ठीक कर सकती हैं। तो जो ओल्ड मेडिसिन है इन सब सिस्टम्स का यूज़ यहाँ पर करना चाहिए। जैसे कि यहाँ पर ये बताया भी गया है कि आइलैंड है पापुआ न्यू गिनी और वहाँ पर जो है वो साउथ पैसिफिक के अंदर में ये है, तो वहाँ पर जो आपका ग-, अ, ये, ये ट्री का नाम दिया गया है, ओके, इसका नाम है गल, अ, अ, गलबोलीमीमा। ओके, कुछ भी नाम हो, खैर क्या, क्या फ़र्क पड़ता है। ओके, तो ये जो ट्री है बेसिकली इसकी, इस ट्री की जो बार्क है उसका यूज़ किया जा रहा है फीवर और पेन को ख़त्म करने में। जो ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं वो आजकल इन्हीं चीज़ों का इस्तेमाल करती हैं। ओके, वो पूरी तरीके से अपना जो मेडिसिनल सिस्टम है उसको पूरी तरीके से नेचर पर डिपेंड रखती हैं। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल आपको यहाँ पर मिला कि इस ट्री की जो बार्क है उसका यूज़ पेन और फीवर को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। ऐसे ही और भी चीज़ यहाँ पर मिल जाएंगी, जैसे एक लिखा हुआ है यहाँ पर होमालोमीना। ओके, होमालोमीना को सुगंध मातृ कहते हैं हिंदी के अंदर और तमिल के अंदर मेरुगा इसको कहा जाता है। ये जो है वो ट्रेडिशनली कई सारी बीमारियों को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। ऐसे ही आपको ये वाला जो पेड़ अभी मैंने पहले बताया गलबोलीमीमा, ओके, ये जो है वो आपका इसके अंदर कई सारी मेडिकल, अ, प्रॉपर्टीज़ यहाँ पर होती हैं, इस बारे में भी बताया गया है। तो ये थोड़ी थोड़ी सी चीज़ें यहाँ पर हैं। फिर एक छोटा सा पॉइंट जो आपको और पता होना चाहिए वो है आपको, अ, लिखा हुआ है ओपिओइड रिसेप्टर्स के बारे में। ओके, तो दो पॉइंट यहाँ पर जो हैं वो इसके बारे में भी याद रखो। ओपिओइड, अ, रिसेप्टर्स जो हैं वो आपके शरीर में पाए जाते हैं, शरीर के अंदर स्पेशली नर्वस सिस्टम के अंदर ये पाए जाते हैं और कभी-कभी तो डाइजेस्टिव ट्रेट्स के अंदर में भी पाए जाते हैं। ओपिओइड रिसेप्टर्स जो हैं वो आपके शरीर में ऐसे केमिकल सब्सटेंस को रिलीज़ यहाँ पर करते हैं जो आपको, अ, बेसिकली प्लीज़र, अ, जो है वो, अ, अ, प्रदान करते हैं। ओके, सुख। ओके, तो ये जो प्लीज़र है वो आपको यहाँ पर मिलेगा, यानी, आ, ये एक तरीके से पेन रिलीफ के रूप में यहाँ पर वर्क करते हैं केमिकल सब्सटेंस। ओके, तो ये आपको जो है वो इस तरीके से यहाँ पर वर्क करते हैं। जैसे मॉर्फिन होती है ना, ओके, मॉर्फिन होती है, सारा दर्द खत्म कर देती है। इसी तरीके से जो है वो आपका यहाँ पर ओपियोइड रिसेप्टर्स इसको नेचुरली यहाँ पर जनरेट करते हैं। तो ये पॉइंट भी थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान में रखिएगा कि ओपियोइड रिसेप्टर्स भी यहाँ पर इस तरीके से होते हैं। तो इतना सब याद, याद रखना है, बाकी इग्नोर मार दो, कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, तो ओपियोइड रिसेप्टर्स के बारे में याद रखना, स्पेशली नर्वस सिस्टम में पाए जाते हैं, पेन रिलीफ में काफ़ी मदद करते हैं और ये सारी चीज़ें यहाँ पर ज़रूरी हो जाती हैं। ओके, तो ये आर्टिकल आपका इस तरीके से कंप्लीट होता है। इसके बाद आगे चलें तो ये क्वेश्चन कॉर्नर यहाँ पर है। ओके, तो क्वेश्चन कॉर्नर में भी यहाँ पर एक दो चीज़ दी गई है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता, कभी-कभी तो ये नई स्टडीज़ पर बेस भी नहीं होता। अ, ओके, और लेकिन यहाँ पर जो है वो एक नई स्टडी के ऊपर ही बेस है, तो इसीलिए मैं इसको उठा लाया। अ, लिखा हुआ है एलिफेंट ट्रंक के बारे में। बेसिकली पता चला कि जो एलिफेंट की ट्रंक है वो इतनी ज़्यादा पावरफुल कैसे हो जाती है। Okay, how different, uh, is the animal trunk from the human tongue. Okay, human tongue से किस तरीके से अलग है उसके बारे में स्टडी हुई। तो स्टडी में आपको जो याद रखना है वो ये है कि बस याद क्या रखना है। ओके, कोई मतलब चटपटी खबरें हैं, आपको ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, UPSC तो बिल्कुल नहीं पूछेगा। इन्होंने स्पेशली दो रीज़न यहाँ पर जो है वो इसके बताए, दो रीज़न इन्होंने इसके बताए कि एलिफेंट ट्रंक जो है वो इतनी मजबूत कैसे हो जाती है और कैसे अलग हो जाती है। देखो जो ह्यूमन टंग होती है वो एक्सपेंड नहीं हो सकती। ओके, वो एक्सपेंड नहीं हो सकती, ह्यूमन टंग एक्सपेंड नहीं हो सकती। आप जितना जीभ को बाहर निकालने की कोशिश करोगे उतनी निकल आएगी, लेकिन वो उसकी लंबाई उतनी रहेगी, वो बढ़ेगी नहीं।
ओके, लेकिन एलिफेंट की टनल के साथ ऐसा, ओ, ट्रंक के साथ ऐसा नहीं है, उसकी जो ट्रंक है वो 15% तक इंक्रीज यहाँ पर हो जाती है। ओके, तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर दिया गया था। ओके, तो थोड़ा सा यहाँ पर ये लिखा हुआ है यहाँ पर। ओके, तो ये जो है वो 15% तक इंक्रीज हो जाती है। दूसरी बात जो इन्होंने यहाँ पर बताई वो ये बताई कि जैसे ये एलिफेंट की ट्रंक है, ओके, सूंड है, ओके, तो इसमें जो है वो ऊपर का जो पार्ट है ये वाला, ये फ्लेक्सिबल ज़्यादा होता है compare to the bottom part. Okay, bottom part की तुलना में जो अपर पार्ट होता है ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, जिसकी वजह से ये एक्सपेंड हो जाती है। तो ये जो, जो दो चीज़ें यहाँ पर निकल कर के आई, खैर मैं फिर से बता दूँ कोई पूछेगा नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपको, अ, जो है वो कैसे ही ऐसे ही, ठीक है, मतलब आप समझ गए ना कि क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है क्या चीज़ नहीं, तो ये जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। मैंने आपको क्लियर कर दिया ये सब जो लिखा हुआ था यहाँ पर, इससे ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, पूरा जो, अ, है वो यहाँ पर कवर करा दिया है। देखो काफ़ी लंबी वीडियो हो गई, ओके, बहुत सारा टाइम चाहिए इसके लिए और लगभग 30 मिनट खिंच गए। खैर चलो, अ, ये सब कंप्लीट होना चाहिए, चीज़ें समझ में आनी चाहिए कि क्या चल रहा है, और वीडियो को एंड करते हैं। Thanks for watching, take care.